वक्रतुंड महा काया सूर्य कोटि समप्रभा निर्विग्णम कुरुमे देवा सर्वकानेशु सर्वदा हमारी कहानी शुरू होती है हिमालय के सबसे उची परवत कैलाश परवत से यहां रहते हैं गनेश जी के पिता भगवान शिफशंकर और मा पारवती शिफशी के सबसे बड़े सेवक नन्दी बैल है और उनकी बड़ी सी गणों की सेना है यही से शुरू होती है हमारे प्यारे बाल गनेश जी की कहानी एक बार मा पारवती ने नन्दी से कहा नन्दी मैं नहाने अपने महल में जा रही हूँ जब तक मैं आज्या न दूं किसी को भी महल के अंदर मत आने देना जो आज्या मा थे आज्या मा जब तक मैं जाएवणे तक परमचर के विए आज्या मा रावणे तक अव्या करें जय हो भोलेनात रास्ते से हटो अंदर जाने दो चमा करें प्रभू माह पार्वती ने कहा है कि किसी को भी अंदर ना आने दें अरे मूर्ख यह आदेश औरों के लिए है मैं तो उनका पती परमेश्वर हूँ परहलूँ प्रिय है प्रिये आप भीतर कैसे आ गए नंदी ने आपको रोका नहीं प्रिये वो मेरा दास है उस बेचारे की क्या मजाल जो मुझे रोके पर मैंने उसे पहरे पर बिठाया था उसे इस तरह मेरी आग्या का अपमान नहीं करना चाहिए था पर मैं तुम्हारा पती हूँ मुझे रोकने का क्या फायदा आपका कहना सही है प्रभू पर नंदी का इस तरह मेरी बात ना मानना धर्म संगत नहीं है क्रोध मत करो प्रिये उसे क्षमा कर दो वो थोड़ा कम बुध्धी का है नहीं ये नंदी ने ठीक नहीं किया लेकिन वो भी क्या करता है स्वामी भगता है उसे अपने स्वामी को रोकने की हिम्मत नहीं होई होगी मुझे एक ऐसा गंड चाहिए जो बुध्धी मान हो सासी हो और मेरी आग्या का पालन करे मैं खुद एक ऐसा गंड बनाऊंगी मैं खुद एक बनाऊंगी लुद एक बनाऊंगी जी मा ओ नेड़न उन्फ सिप्प जी मा ओ और दूनर्न और मे जी Pa अम्नाव शीवाइ अम्नाव शीवाइ अम्नाव शीवाइ अम्नाव शीवाइ अम्नाव शीवाइ अम्नाव अम्नाव शीवाइ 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 अम्नाव अम्नाव हुआ हाँ देखो हमें और सतर्क रहना होगा और कहीं भी हो सकता है आप लोग सब ध्रान दे है शराज़सों कभी ही वो अुआा जाए उन ऌन अज आए जाए उन अ conservation हुआ हं आच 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 इंट्लिय के जात आच आच कि उन proving कि एत्या हुआ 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 हाह गनेश, पुत्र गनेश, जी मा, पुत्र गनेश, जी मा, देखो पुत्र, मैं स्नान ग्रव में स्नान करने जा रही हूँ, तुम द्वार पर बैठो, और जब तक मैं ना कहूँ, किसी को भी अंदर मत आने देना जो आगिया माते, मैं किसी को भी अंदर आने नहीं दूँगा, आप निश्चिन्त होकर स्नान करें कहीं खेलने में भूल तो नहीं जाओगे नहीं मा, आप चिन्ता ना करें शमा करें प्रभू, आप अंदर नहीं जा सकते नन्हे बालक, तुम कौन हो, और मेरा रास्ता क्यों रोग रहे हो मैं गौरी पुत्र गनेश हूँ और माता के आदेश का पालन कर रहा हूँ उनका आदेश है कि जब तक वो आग्या ना दे, किसी खोबी भीटर आने ना दिया जाए गौरी पुत्र, तब तो यह आदेश मेरे लिए नहीं है क्योंकि मैं गौरी पती शिवशंकर हूँ द्वार से हट जाओ बालक कदापी नहीं, जब तक मा आग्या नहीं देती, मैं किसी को भी भीतर जाने नहीं दूँगा जिद मत करो नादान बालक, सामने से हट जाओ यह आसंबव है देखो तुम मेरे क्रोध को नहीं जानते, रास्ता छोड़ो, वरना परिणाम अच्छा नहीं होगा परिणाम चाहे जो भी हो, सूरिय पश्यम से निकल सकता है, चंदरम अपना मार्ग बदल सकता है, पर मैं अपने धर्म के मार्ग से नहीं हट सकता हूँ मूर्ख बालग शांत, शांत प्रभू, जोटा सा बच्चा है, इसे मैं समझा बुझा कर हटाता हूँ समझाने से ना माने तुँ जबरदस्ती हटा दो बालग गणेश, तुम मेरे स्वामी का गुस्सा नहीं जानते बाते मत बनाओ, हिम्मत है, तुम मुझे हटा कर दिखाओ मुझे मत ललकारो बालग दरपोख हो तुम दरपोख ऐसी बात है, तुम मेरे शक्ती का सामना करो अलाला मार डाला रे मार डाला सेना पतिगंड अपने रक्षकों के साथ जाओ और उस हठी बालक को हरा दो जो आज्या प्रभू चलो बाल इड्या प्राँ प्रुड़ाँ प्रुड़ाँ अनार्थ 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 घूर अनार्थ भगवान शंकर गुस्से में आकर ये क्या अनर्थ कर रहे हैं बालक गणेश को प्यार से समझाने के बजाए उसे परास्त करने के लिए गड़ों की सेना भेजी है मुझे बीच बचाओ करना पड़ेगा रुको ये क्या मुर्खता है एक अकेले बालक से इतने सैनिक लड़ रहे हो पीशे हटो पुत्र गणेश आपको भी इस तरह हट नहीं करने चाहिए हट मैं नहीं पिता जी कर रहे हैं तुम्हें पिता की आग्या का पालन करना चाहिए मार्ग से हट जाओ पिता की आग्या का पालन करूँगा तो मा की आग्या का क्या होगा और मा का आदेश मैं कभी नहीं टैल सकता जिद मत करो बड़ों की बात मानते हैं द्वार से हट जाओ मेरे लिए सबसे बड़ास्तान मा का है, मैं नहीं हटूँगा इसे युक्ति से हटाना पड़ेगा अन्यथा, यदि भगवान शंकर को क्रोध हा गया, तो अनर्थ हो जाएगा देखो बालक, मेरी बात मानोगे, तो तुम्हें पुरस्कार दूँगा पुरस्कार का लालच देकर आप मुझे बहलाना चाते हैं, ये आपको शुबा नहीं देता ब्रमदेव मुझे दिक्षा मत दो बालक, हट जाओ, नहीं तो अब डराने लगे, परंतु मैं डरने वाला नहीं हूँ इसे वश्मे करने के लिए बल प्रयोक करना पड़ेगा, तुम्हें दंड देना ही पड़ेगा इस बालत पर ब्रमास्त चलाना ठीक नहीं होगा सब्सक्राइब जय करता प्राइब रखना ही तुम्हें एहाँ मिला फ्ति ओरने कर भी बैस क presumably हुई। प्ति तो बहाँ Communist जर ग हुआ झाल उरह, पुजन शोर। कर दो दो गोर अनर्थ होने वाला है क्या हो आप रभू आप विचलित क्यों हो गए सब कुशल तो है ना देवी भगवान शंकर का क्रोज चलम सीमा पर है और वो तांडव कर रहे हैं शिव शंकर तांडव कर रहे हैं तब तो अवश्य ही कोई गोर विपत्ती आने वाली है हाँ हमें जल्द ही उनको शांत करने के लिए कैलाश पर जाना होगा प्रभू मैं भी आपके साथ चलती हैं इसी बहाने बहन पार्वती से भी मिलूंगी और रहे हैं इसे से रहे अरी कारा जाँ गव होगाँ इसे से बव़फ इस प्रभाशिती उनकर आपके से अरुणियों आपके से प्रभूफिती उनकर प्रभूबाबना है अरहे अरहे हैँ इसका तो यहाँ स्वामे ये मेरे पुत्र का वत कर दिया पुत्र गनेश पुत्र गनेश ये अपने क्या किया प्राणात क्रोध में अपने ही पुत्र का वत कर दिया और आप सब देवगर्ण चुप चाप खड़े ये तमाशा देखते रहे किसी को इस नादान भालक पर दिया नहीं आए क्या एक नन्य से भालक को हराना इतना जरूरी था कि सभी देवता यहां इकठे हुए है बोलिए आप सब चुप क्यों है शान्त होगे आपका क्रोध इस नन्य से भालक के प्राण लेकर नहीं हुआ तो मेरे भी प्राण ले लीजिए मुझे अपना पुत्र वापस चाहिए जीवित आपको इसे प्राण दान देना होगा अन्य था मैं भी यहीं प्राण त्याग दूँगी यह आप क्या कह रहें यह देवी मैं न्याय मांग रही हूं मेरा पुत्र निर्दोश था वो मेरे आग्या का पालिन कर रहा था क्षमा करें देवी यह असंभव है तो मेरा जीवित रहना भी असंभव है यदि इसी समय मेरे पुत्र को पुनर जीवित नहीं किया गया तो मैं भी प्राण त्याग दूँगी आपने क्रोध वश अपने ही पुत्र का वत कर दिया भोलेनात अब आपको देवी पारवती का आग्रह स्विकार कर बालक गनेश को जीवन दान देना ही होगा अन्यथा उनकी क्रोध की अगनी सारी सृष्टी को तहस नहस कर देगी वास्तों में देवी पारवती का आग्रह अनुचित नहीं है क्रोध में आपने जो अनुचित कार्य किया है उसका यही प्राइश्चित हो सकता है भूलेनात अंक और त्याग कर देवी पार्वती की प्रात्ना स्वीकार किजिए भूलेनात यह संभव नहीं है मेरे शस्त्र के प्राहार से जो सर धड़ से अलग हो गया वो फिर से जोड़ा नहीं जा सकता तब तो यह कहीं उपाय है किसी और बालक का मस्तक जो आपके शस्त्र से ना काटा गया हो बालक गणेश के धड़ से जोड़ा जा सकता है सोचने में समय नश्ट मत कीजिए तुरंत अपने गड़ों को आदेश दीजिए जाओ, किसी ऐसे बालक का सर लेकर आओ, जिसका चेहरा पुतर दिशा में हो और जिसकी मा अपने पुतर की तरफ पीठ करके सो रही हो जो आग गया प्रभू देर मत करो, अगर समय निकल गया तो ये कभी जीवित नहीं हो पाएगा जो आग यह, चलो हुआ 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 कर दो हाँ पुब हो इंडेरा पास्ता इंडेरा... पास्तादा इंडेरा... अपप पुब करोड़े... अरे मूर्खो ये क्या ले आए प्रभू आपने जो आदेश दिया था उसके अनुसार यही एक बालक मिला हम उसका मस्तक ले आए हैं सोचने का समय नहीं है भोले नात इसी मस्तक को जोड़कर बालक गणेश को जीवित करो हुआ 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 अुआ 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 आव नामा शीवाए नामा शीवाए शीवाए कर दो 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 लो देवी ये जीवित हो गया आपने इसे जीवित तो कर दिया प्रभू कि परन्तु इस रूप में इसे देखकर सब इसका मसा खुडाएंगे चिंतित मत हो प्रिये ऐसा कुछ नहीं होगा मैं इसे वर्दान देता हूँ कि युगों युगों तक लोग इसकी पूजा करेंगे ये अध्भुद्बालक प्रिथ्वी वासियों का कल्यान करेगा मैं इसे वर्दान देती हूँ कि जब भी कोई शुप कार्य होगा तो सबसे पहले गणेश का पूजन किया जाएगा ये बालक विध्या और बुद्धी का दाता होगा हर मंदिर और घर में इसकी स्थापना की जाएगी लोग इसे हमेशा लड़ूओं का भोग लगाएगे मजा आ गया जीओ नंदी महराज बस ऐसे ही जुलाते रहो बहुत आनंदा रहा है काश मेरा मूशक यहां होता मैं तो यहां हूँ जैसे वो मुझे अपनी पीप पर घुमाता है वैसे ही मैं उसको इस जुले पर जुलाता क्या बात है प्रभू मैं यहां नीचे हूँ और मुझे मालूम है कि आप जान बूचकर ऐसा कर रहे हैं बालक गनेश लगता है कहीं से मुशक की आवाज आ रही है मगर दिखाई नहीं दे रहा है वो मुशक अरे कहां हो भाई दिखाई नहीं दे रहे बाल गनेश आपको बुला रहे हैं मैं कोई पंची हूँ जो सम्मुझे ऊपर ढूंड रहे हैं अरे चुह माराज आपने कहीं हमारे मुशक राज को तो नहीं देखा कुछ-कुछ आप जैसे ही दिखते हैं अरे ये तो अपना मुशक ही है नंदी उसे उपर आने दो मुशक उपर आजाओ आजाओ जल्दी आओ चलो आखिर आपने मुझे देख लिया गनेश जी यहां उपर आजाओ अरे नंदी जड़ा धीरे मुशक जल्दी आओ ना आ रहा हूँ देखो कितना मज़ा आ रहा है मोटे कोई बात नहीं सब लोग खुश हो लो तुम सब को देख लूँगा मैं प्रभू हां मुशक आज सुबा से इतने लोगों के होते हुए मैं ही बुद्दू बनाने को मिला था बना रहा हूं जब आपको सवारी करने का मन करें तो बुला लेना यूंकि मैं जानता हूँ आपको मेरी सवारी का आनन किसी भी जूले की सवारी से ज़्यादा आएगा ओहो बुरा मान गया किसी को मेरी परवा नहीं जब देखो मजाख उड़ाते हैं अरे मुशक रुको तुम तु नाराज हो गए कभी कभी हजी मजाख करना चाहिए इससे दिन अच्छा भीटता है तुम्हारी सवारी और मा के हातों के बने मोदक से ज़्यादा मुझे कुछ प्यारा नहीं है मैं नहीं रुकता, मैं जा रहा हूँ रभू बचाए रभू बचाए रभू बचाए आप इसे क्या हो गया मुशक क्या हुआ अरे मुशक इतने डरेवे क्यों हूँ प्रभू बचाए अरे मुशक क्या हुआ अभी तो बड़ा मुख फुला कर गया था बड़ी जल्दी वापस आ गया वो भी चिलाते हुए प्रभू आजकर लगता है दिन ही खराब है पहले आप सब ने नचाया और हम करने उदर गया तो एक बिल्ली ने भगाया प्रभू उदर एक बहुत बड़ी बिल्ली है बिल्ली से डर गया चलो मैं देखता हूँ किस बिल्ली ने मेरे प्यारे मुशक को डराने की इमत की है अभी उससे मज़ा चखाता हूँ नहीं नहीं मैं नहीं जाओंगा आप ही जाएए मुशक बिल्ली से डर गया मुशक बिल्ली क्या कर रहे हो मुशक राज बालक गनेश आप अपने इस मुशक और उसको डराने वाली बिल्ली को संभालिए भोले नात शिवशंकर का समाधी से उठने का वक्त हो गया है मुझे उनको कैलाश की सवारी कराने ले जाना है मैं जा रहा हूँ ठीक है नंदी तुम जाओ देखती है कौन सी बिल्ली है जिसने मेरे मुशक को डराया है मुशक कहां है वो बिल्ली सब लोग इस बिल्ली को डूड़ो कहां गई वो बिल्ली कहां कहां गई मुझे नहीं बिल्ली को डूड़ना है कहां गई वो रही पकड़ों से आ जाओ सब लोग तो तुम हो वो बिल्ली जो मेरे प्यारे मुशक को डरा रही थी रुक पकड़िए अभी तुझे ठीक करता हूं वैसे भी आज मेरा मन खेल ले को कर रहा है तो क्यों न तुम्हारे साथ ही खेला जाए मुझे देखकर भोली बन रही हो अब तो तुम्हें सबक सिखाना ही पड़ेगा तुम्हें मेरे प्यारे मुशक को डराया अब मैं तुम्हें मज़च चखा करी रहूंगा मुशक मुशक बहुत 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 रुट्जा कहां भाग रही है अहां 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 पूसेत नहीं छोड़ूंगा क्यों, फस गयना अब कहाँ जाओगी? मस गई, मस गई अब क्या म्याओ म्याओ कर रही हो? हमारे गणिश जी को इतना बगाया अब मसा चको चुप मुशक अभी तो मुझे इसके साथ और खेलना है म्याओ म्याओ क्या कर रही है अब कर तो गई काम से अच्छा क्या बले? अच्छा मुशक यह बली कह रही है कि उसको नहाना है नहलाओ नहलाओ यह ना इसकी इतनी छोटी सी चप पूरी कर दे पूरी करो, पूरी करो उच्छा उच्छा सबख सिखाओ याद रहे, आपसे किसी चुहे को टराने की कोशिच बिलकुल मत कर रहा है आज़ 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 मैं करता हूँ ना तुम्हारी मदद आज़ अब जो तुमने सबक सीखी लिया है मैं तुम्हारी मदद जरूर करूँगा क्या हुआ ठक गई हो क्या बस इतना ही खेलोगी अगर दुबारा तुमने ऐसे किया तो तुम्हें ऐसे ही सबक सिखाना पड़ेगा अगली बार तुम्हें इतनी आसानी से नहीं छोड़ूँगा अब जाओ यहां से और किसी चुहे को मड़ डराना चली गई सबक सिखाते सिखाते तो मुझे भूक लग गई है चलो मुशक चल कर मा के हाथों से बने मोदक खाते मोदक मोदक क्या चलो मुशक मा मा कहा है आप मा बड़ी जोर से भूख लगी है जल्दी से मुझे मोदग दो ना चलो वहाँ देखते हैं हाँ आप कौन है और माता पार्वती कहा है मुझे उनको एक बड़ी मज़ेदार बात मोदग खाते खाते बतानी है मा आप आपका यहाल किस ने किया है मुझे उसका नाम बताइए उससे मैं नहीं चोड़ूंगा चाहे वो दुनिया के किसी भी कोने में क्यों न छुपाओ तुमने मैंने आपने हां तुमने मा याप क्या खेर रही है हां मा मैं तो आपको कभी सपने में भी दुख पहुचाने कि नहीं सोच सकता बेटा हां मा आज जो तुम लोगों ने एक बिल्ली को सताया वो बिल्ली मैं ही थी हां लेकिन ऐसा कैसे हो सकता है और मा मैं बिल्ली को सता नहीं रहा था उसने मुशक को डराया इसलिए उससे सबक सिखा रहा था जी है तुम तो चुप ही रहो चुप कौन-कौन लोग ये तमाशा देखकर खुश हो रहे थे लेकिप गणिश इस धर्ती पर जितने भी मनुष्य पश्यू पक्षी प्राणी हैं वो सभी भगवान के बनाये हुए हैं और मैं मैं किसी ना किसी रूप में हर असहाई जीव में समाई हूँ अगर तुम किसी भी असह जो कुछ भी किया वो सब कुछ मेरे साथ भी हुआ है आज तुमने अपनी मा को बहुत कश्ट दिया है बेटा मुझे अपनी कर्दी का एसास हो गया है मा मेरा सबक सिखाने का तरीका गलत था मुझे माफ कर दो मा मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए था अनजाने में मैंने आपको इतना दुख पहुचाया आप सही कहती है निकुशी के लिए किसी और को तंग करना गलत है मैं आपसे वादा करता हूँ आज के बाद किसी और कमजोर को तंग नहीं करूँगा बलकि उसकी मदद करूँगा हाँ मैं भी बेटा मुझे खुशी है तुम्हें अपनी गलती का एहसास हो गया और अब तो मेरा प्यारा बेटा बे सहारा जीवों को सहारा देगा लेकिन ये सब भूके पेट कैसे होगा चलो चलो पता है मैंने तुम्हारे लिए बहुत सारे मोदग बनाए हैं खाओगे नहीं कि मोदग के लिए हमने कभी ना कहा है कि ये देखो ये साब तुम्हारे लिए कि मां अब कितनी अच्छी हो मां प्रभू तार्कासुर ने कार्टिके को अराने के लिए कैलाश पर्वत पे आक्रमण कर दिया भगवान शंकर भी नहीं है हम क्या करें गबराओ नहीं इस तार्कासुर का बद हमारे प्यारे भाई कार्टिक के हाथों से ही होगा हम युद में कैलाश में रहकर अपने भाई का साथ देंगी आओ अनुच इस रिष्टि को तार्कासुर के अत्यचारू से मुक्ति दिलाने का वक्त आ गया है जो अग्या भाईया अप निश्चिंत रहे मैं अभी इस पापी को उसके कर्मों का दन देकर इस धर्ति को उसके पापों से मुक्त करवाता हूं टो बाईया झाहाँ लाईया इस चाहाँ लो नेली झाहाँ वपकर प्र चल्चे को जादा आख भाईया वो उसके ार्छों अंपने पाला हूं कि अरे ये क्या ये नन्ना सा भालत मेरा क्या वद्द करेगा इसको तो मैं चीटी की तरह मसल के रख दूंगा इसके लिए तो मेरा एक दत्यसानी की काफी है हसले अहंकारी मुर्ग मृत्यों से पहले जितना हसना है हसले क्यूंकि आज के बाद ना तू रहेगा और ना तेरी हसी तेरी ये मजाल माया वी बालक अभी मैं तुझे और तेरे मुठी बर्गनों को मजा चखाता हूं हुआ कर दो दो तुझे ओंगाया कką दो ऺडिसे कारानों की तुझे कारे भी ना वे बाल हम है कार्षा टेल बहुब वाँ बाँ लो फुर्फ्रёज़। हुआ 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 सार्फ व दो एह हुआ हुआ अए-एएए करते हुआ करते प्रथ प्राट हाह! कि ट pat बड़ा हाहẁ एक उँख्यार, एक झायरा जी काना, सहे है अवाए lleunt किन वी बे ञर रखस्व आड़, किन वी बादा जी डार ले ंवायर, किन वी बादा जी मिपल मोच आना, कर दूब अजाए कर दो कर दो कर दो पे प्रॉत कर दो कर आार रम छिरन कर?, ब रहा, कर क up लेह, कर दो खिल 19 श्रान कर दो खिल को प्रत है लुट करद है। करद है यह कर दो जो तो उष है उष है झाल हम यह अजय वित वित ... ... ... ... ... ... विर लूदो ठेहिस से आट में वीक करने लिया ऊ division में लिवाओंर जेहिस बेरा झाजिव अट्रारे काफarna अट संदो एलभ उने इन सारी तूले करी तेहिस बढ़ा एलापे फिर दो प्यूला से दोर घ् Wa мог टमें पूले पहते हैं। चूब एए एराइए एराइए झाग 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 हैं। झाल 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 झाल